तो दोस्तों इस तरीके की एडिटिंग को बोलते हैं matte colour editing. और फ्रेंड्स ये जो एडिटिंग होती है इस टाइप की एडिटिंग थोड़ा रस्टिक लोकेशन अगर हो या फिर कुछ एस्थेटिक आप टाइप वाइब देना चाहते हो अपने फोटोज में, तब ये की जाती है। और आज मैं इसी फोटो पे ग्रेडिंग करने वाला हूँ। जैसे कि आपने ये देखा होगा ये रॉ फोटो है, हम इसको कन्वर्ट करने वाले हैं इस तरीके से। तो प्रॉपर कंप्लीट गाइडेंस मैं देने वाला हूं कि किस तरीके से आप सिर्फ फोन का यूज करके अपने फोन में मैट ग्रेडिंग अपने फोटोज में ला सकते हो। उसके लिए जाना पड़ेगा हमें अपनी फोन स्क्रीन पर, एंड चलते हैं अपनी फोन स्क्रीन पर।
तो फ्रेंड्स अब हम आ गए अपनी फ़ोन स्क्रीन पर और एलआर हमने अपना खोल लिया है यानी कि lightroom, और इसमें मैंने ये फ़ोटो इंपोर्ट किया और इस फोटो को हम मैट फिनिश एडिटिंग देंगे, थोड़ा मैट लुक देंगे, मैट एडिटिंग कलर हम इसको करेंगे। तो सबसे पहले गाइस, जैसे कि मैंने हर मैं अपनी वीडियो में बताता हूँ कि सबसे पहले आपको लाइटिंग एडजस्ट करनी होती है। लाइटिंग में जैसे हम जाएंगे, एडिट पे क्लिक करेंगे। एडिट पर क्लिक करने के बाद आपको लाइट्स पे क्लिक करना है और लाइट्स पे क्लिक करने के बाद मैं एक्सपोजर जो है वो इसका थोड़ा सा बढ़ाऊंगा, यानी कि 21 EV मैं इसका एक्सपोजर करूंगा, 21 EV, ये 39, 20, 20, 25 कर लेते हैं। एंड then इसकी जो हाईलाइट्स है वो मैं थोड़ी माइनस करूंगा, माइनस सेवन, तो ये माइनस सेवन हो गया है। अब शेडो की अगर हम बात करें तो शेडो इसकी माइनस ट्वेंटी ले जानी है, जो कि इसको एक मैट फिनिश लुक देगी। इसको माइनस ट्वेंटी ले जाएंगे और इसके बाद जो वाइट पोर्शन है उसको हम 9 पे लेकर जाएंगे, प्लस नाइन पे, प्लस नाइन हो गया। और इसके बाद हम जो इसका ये जो लाइटिंग एडजस्टमेंट है वो प्रॉपर कंप्लीट हो गया है, इसमें बाकी और कुछ हम नहीं छेड़ेंगे। इसके बाद हम आते हैं कलर्स पर। अब जैसे ही हम कलर्स पर आते हैं तो कलर्स पर आने से हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें कलर मिक्स करना है। कलर मिक्स पे हम जाएंगे, रेड का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है तो हम रेड पे क्लिक करेंगे। रेड आपको जो सैचुरेशन है रेड की वो 37% या 35 आप कर सकते हो। मैं यहाँ पर 35 या 37 या 37 ही कर देते हैं, 37 ये हो गया। एंड then जो ऑरेंज कलर है, ऑरेंज कलर पे जाएंगे हम, सैचुरेशन इसके 23 रख रहे हैं, 23 हम सैचुरेशन इसकी रखेंगे यहाँ पर, 23 या 24 आप रख सकते हो। और जो इसकी ल्यूमिनेंस है वो हम 60 रखने वाले हैं, ये 60 हो गया। अब बात आती है येलो। येलो कलर इसमें इतना नहीं हम छेड़ेंगे और ग्रीन भी इसमें नहीं है तो ग्रीन को मिक्स करने का कोई मकसद नहीं बनता, और लाइट ब्लू भी इसमें नहीं है तो हम ब्लू जो है, ब्लू को इसका जो ब्लू में जो ब्लू शेड आ रही है इसमें हल्की हल्की, वो उसको हम सैचुरेशन उसकी माइनस हंड्रेड कर देंगे। माइनस हंड्रेड करने के बाद जो वायलेट कलर है उसको भी आपको माइनस हंड्रेड ही करना है। अब जैसे आप बाहर आओगे मेन्यू से तो आपके मेन्यू में आपको टेम्परेचर दिखेगा। आप टेम्परेचर आपको थोड़ा सा इसका बढ़ा देना है, जैसे कि 5 पे मैं कर रहा हूँ ताकि उससे एक अच्छा लुक आ जाए। और टिंट जो है उसको मैं कर रहा हूँ 10 पे, plus ten I mean plus ten हो गया। और विब्रेंस इसकी 50 पे हम कर रहे हैं, 50 प्लस फिफ्टी प्लस, ये हो गया फिफ्टी प्लस इसकी विब्रेंस। अब फिफ्टी प्लस पे जैसे हमने किया तो हमारा जो रेडिश टोन है वो थोड़ी आ गई है। अब इसकी फिनिशिंग हम बाद में करेंगे। और इसके बाद जो आता है वो हमारा सैचुरेशन, सैचुरेशन को माइनस टेन कर देंगे, माइनस टेन, ठीक है। अब सैचुरेशन भी हमने सेट कर दी है, ये सब कुछ सेट हो गया, कलर्स वगैरह भी। और अब बात आती है इफेक्ट्स में। इफेक्ट्स में जब आप जाओगे तो आपको क्लैरिटी पे थोड़ा फोकस करना है। जब क्लैरिटी आप बढ़ाओगे इसकी तो क्लैरिटी आपको थर्टी परसेंट पे कर देनी है ताकि फ़ोटो में एक शार्प लुक आए। बिल्कुल थर्टी परसेंट जैसे ही मैंने की तो आप देख सकते हो कितनी शार्पनेस फ़ोटो में आ गई है। इसके बाद विग्नेट हम छेड़ेंगे और इफेक्ट्स में आप टेक्सचर और डिहेंस को मत छेड़ना। विग्नेट इफेक्ट जैसे हम देंगे, इसमें विग्नेट में माइनस टेन देंगे क्योंकि ज़्यादा डार्क हमें नहीं चाहिए, तो माइनस टेन काफ़ी है। अब ये सब करने के बाद अब हमारा फ़ोटो रेडी है, लेकिन इसमें एक टच देना, जो टच हमारा मैट में आता है वो कैसे आएगा, अब उसके लिए हमें जाना पड़ेगा लाइट्स पे जाके कर्व पे जाना है हमें। कर्व में तीन चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, वाइट के, रेड के और ग्रीन एंड ब्लू। तो आपको वाइट क्लिक करना है और वाइट को आपको थोड़ा सा एनहेंस करना है जो कि इसमें मैट लुक देगा। अब यहाँ से मैं इसको थोड़ा डाउन कर रहा हूँ और यहाँ से इसको थोड़ा मैं अप कर रहा हूँ ताकि इसमें थोड़ा मैट लुक आ जाए, और यहाँ से थोड़ा सा इसको मैं अप कर रहा हूँ, इसको यहाँ से थोड़ा डाउन और इसको यहाँ से थोड़ा अप, और यहाँ से इसकी लाइटिंग हम थोड़ा सेट कर देंगे लाइक दिस, ठीक है। इस तरीके से आप अपने हिसाब से इसको मैट, जितना ज़्यादा आप मैट देना चाहते हो उतना आपको लाइन को नीचे ले जाना पड़ेगा, देख सकते हो आप। और अगर आप नहीं चाहते तो आप ऊपर इसको ला सकते हो, ज़्यादा अगर नहीं चाहते मैट लुक। तो फ्रेंड्स इसके बाद आपको डन पे क्लिक कर देना है और ऑप्शन से बाहर आ जाना है। अब आप जैसे ही फ़ोटो को देखोगे, हमारा फ़ोटो यहाँ से यहाँ तक मैट ग्रेड हो चुका है, यानी कि इसमें मैट टोन जो है वो आ चुकी है। आप किसी भी फोटो में इस तरीके के मैट टोन डाल सकते हो और मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से भी lightroom का मेरा ये वाला प्रीसेट आप डाउनलोड कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आगे भी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care of yourself, thank you so much for watching.